जारखन मतलब जल जंगल जमीन, जल जंगल जमीन मतलब आदिवासी, आदिवासी मतलब वन्चीत, सोसीत, लचार, अभागे, कमजोर और ना जाने क्या-क्या, अब खुद समझ सकते हैं। जिस राज्या की कलपना ही आदिवासी से हो, उस राज्या की राजनेती के केंदर बिंदू में आदिवासी ना हो या कैसे हो सकता है। आदिवासी की संख्या में कमी देखी जा रही है। तो आखिर क्या कारण है आदिवासी की आबादी में कमी होने का और भारती जनता पार्टी द्वारा उठाया गया या मामला कितना सच है। जैसे जैसे जार्खन में विधान सभा चुनाओ नदीक आ रहा है। आदिवासीयों और मुसल्मानों की आबादी का मामला तूल पकरता जा रहा है। भारती जनता पार्टी का या बार-बार आरोप रहता है कि संथाल परगना के आदिवासीयों की संख्या में लगातार कमी आ रही है। जबकि यहाँ पर मुसल्मानों की आबादी बढ़ रही है। इस संबंध में पार्टी ने चुनाओ आयोग से भी सिकायत की है। भागोलिक तोर पर जार्खन चार हिसों यानि संथाल परगना, कोल्हान, उतरी छोटानागपूर और दक्षनी छोटानागपूर में विभाजित है। संथाल परगना इलाके में जार्खन के छे जीले, गोड़ा, देवगर, दुमका, जामताड़ा, साहिब गंज और पाकुर सामिल है। बिजीपी के मुताबिच साल 1951 में जब पहली बार जनगन्ना कराई गई थी। उस वक्त संथाल परगना के जीलों में आदिवासियों की आबादी लगबग 45 परतिशत थी। वहीं 9 परतिशत की आजपास मुसल्मान थे। 46 परतिशत आबादी दलित, ओबिसी और सवन समार से थी। 46 परतिशत की बढ़तरी देखी गई। साल 2011 के जनगना के मुताबिच संथाल परगना में आदिवासि घटकर 28 परतिशत पहुँच गई। वहीं मुसल्मानों की संख्या में जबरज़स्ट बढ़तरी देखी गई। मुसल्मान यहां बढ़कर 22 परतिशत से अधीक पर पहुँच गई। संथाल परगना में मुसल्मानों की आबादी बढ़ने के तीन वज़ा बताई जा रही है। विजेपी परदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरांडी के मुताबित इस इलाके में बड़े पैमाने पर बंगलादेशी घुषपाइटियों का परवेश होना। जारखन का संथाल परगना बंगाल सिमर से लगा हुआ है और इसी के जरिये इन इलाकों में बंगलादेशी आकर बस गए हैं। दूसरा, पूर्व सीम चंपाई सोरे ने बिधान सबा में इसको लेकर एक बयान दिया था। उनके मुताबित आदिवासियों की आबादी पूरे जारखन में कम हुआ है या क्यों हुआ है इसकी समिक्षा की जानीच चाहिए। आदिवासियों को उनके हग अधिकार मिले तबी बात बन सकती है। संथाल परगना में धर्म परिवर्तन भी आदिवासियों के कम होने की वज़ा बताई जा रही है। 2017 में सरकार इसको लेकर कानून भी बनाया था लेकिन इसके बौजूत कई जगाओं से जबरन धर्म परिवर्तन के मामले सामने आये हैं। वैसे भारत्य जनता पार्टी द्वारा इस मुद्दे को बार बार उठाने का मकसद क्या है आईए इसे विशंशिप में समझते हैं। आब आदी घटने बढ़ने की समामले को बिजेपी बिधान सभा से लेकर चुनाव आयोग और राज्यपाल तक उठा रही है। पार्टी चुनाव से पहले इस मामले को धार देना चाहती है। बिजेपी की इस रन्निती की पीछे दो कारण है। पुदायों को तहरी ती गए। हेमंत काया समिकरन हीट रहा और बिजेपी की सरकार चली गए। हालिया लोकसभा चुनाव में भी आदिवासी और मुसल्मानों ने इंडिया घटबंदन का समर्थन किया। संथाल परगना के 6 जीलों में विधान सभा की कुल 18 सीटे हैं। 2019 के चुनाव में 18 में से 4 सीटों पर बिजेपी जीत थी। दूसरा भारत्य जनता पाटी द्वरा जारखन में आदिवासी और लुभाने की कोशिश। जारखन आदिवासी बहुल राज्या है। रगवारदास को छोड़ दिया जाए तो अब तक जितने भी मुख्यामंत्री बने हैं सब आदिवासी समुदाई के ही रहे हैं। राज्या में विधान सभा की 81 में से 28 सीट आदिवासी के लिए रिजर्ब है। रिजर्ब सीट को छोड़ भी दिया जाए तो करिब 30 ऐसी सीट हैं जहां पर आदिवासी मद्दाताओं का दबदबा है। पिछले विधान सभा चुनाव में इन 28 में से सिर्फ दो सीटों पर विजर्ब को जीत मिली थी। या दोनों ही सीट खूटे जीले की थी। हलिया लोग सभा चुनाव में खूटी में विजेपी को बड़ा नुक्सान उठाना पड़ा है। पार्टी के कदावर नेता अर्जुन मुंडा यहां से चुनाव हार गए हैं। ऐसे में आदिवार्षियों को साधना विजेपी के लिए जरूरी है। यही वज़ा है कि बिजेपी आदिवार्षियों के मुद्दों को जोर सोर से उठा रही है। ऐसे में इस साल यानी 2024 का विधान सभा चुनाव जारखन के लिए दिलचर्श होने वाला है। क्योंकि एक और जहां इंडिया गड़ बंधन आदिवार्षियों को लुभाने के लिए जोर आजमाइस लगाए हुई है। वही भारतिय जनता पार्टी की गीद नजर भी आदिवार्षियों पर है। हलाकि इन सभी राजनितिक दल शिर्फ आदिवार्षियों को अपनी भोट बैंक के रूप में ही इस्तेमाल करते हैं। बाकि विकास के नाम पर शिर्फ उन्हें जुन-जुना धराया जाता है। बाकि इस पर आप क्या सोचते हैं आप अपनी पत्रक्रिया कमेट बोक्स में दे सकते हैं। बाकि आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं कोई ऐसे ही राजनितिक मुद्दों के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यावाई आभार जुहार।